खाने के बाद सौंफ चबाने के आठ ज़बरदस्त फ़ायदे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my channel home tips. Ayurveda के अनुसार सौंफ के दानों को चबाने से मुंह की बदबू से राहत मिलती है, साथ ही यह पाचन क्रिया को स्वस्थ बनाए रखती है। इसके अलावा यह पेट की गैस, एसिडिटी, खट्टी डकार आना तथा खाना पचने में परेशानी जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए बेहतरीन मानी जाती है। सौंफ के बीज डाइजेस्टिव जूस और एंजाइम सिक्रीशन को बढ़ाते हैं, जो भोजन को तोड़ने और अपच, सूजन और कब्ज जैसी समस्याओं से राहत दिलाने में मदद करते हैं। सौंफ में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो इम्यूनिटी को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। आयुर्वेद के मुताबिक सौंफ के दानों को चबाने से मुंह की बदबू से राहत मिल सकती है। सौंफ की तासीर ठंडी होती है, यह त्रिदोष नाशक है। यह पित्त, वात और कफ का बैलेंस बनाए रखने में मदद करती है। सौंफ में विटामिन ए होता है, जो कि आई हेल्थ के लिए अच्छा होता है। नियमित रूप से सौंफ खाने से कैटरेक्ट जैसी दिक्कतों से राहत मिल सकती है। खाने के बाद सौंफ खाने से मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और लंबे समय तक भूख नहीं लगती है। साथ ही सही मात्रा में इसका सेवन करने से जल्दी और इफ़ेक्टिव वेट लॉस में मदद करती है। खाने के बाद थोड़ी सौंफ चबाने से लार में नाइट्राइट की मात्रा बढ़ जाती है, जो ब्लड प्रेशर लेवल को कंट्रोल बनाए रखने में मदद करती है। खाने के बाद एक छोटा चम्मच सौंफ मुंह में डालकर अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएं। स्वाद के लिए थोड़ी सी मिश्री भी मिला सकते हैं। आप सौंफ को थोड़े से पानी में उबालकर चाय की तरह भी पी सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।